नमस्कार दोस्तों आप सोकर स्वावात सरकारी ITA यूटूब चैनल पर दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार ITA कैट 2021 का रेंग कार्ड जो है पब्लिस किया जा चुका है इसमें बहुत ज्यादे इस्ट्वेंट को जो प्रोबलमें हो रही है प्रोबलमें क्य हमें बता देजिए और दूसरा प्रोबलम क्या है तो आप यहां पर देख पाईएगा बिहार ITA कैट 2021 रिजल्ट आने के बाद आंगे क्या करना है इसके बारे में किसी को जनकारी नहीं है इसके बाद बात करेंगे कि कांसलिंग आपका कांसलिंग किस प्रकार से लिया जाएगा इसके बाद देखिएगा पांचे नमबर पर आपको मिलेगा कितने राइंग को कौन कौन से ट्रेड मिलेगा इसके बारे में जनकारी मिलेगा कांसलिंग में कौन कौन से डाकुमेंट लगेंगे आपको यह भी जनकारी मिल जाएगा और यहां पर बहुत लोग क्य कर रहे हैं कि सर हमारा इसका मतलब क्या है इसके बारे में आपको बता देंगे और यहां पर देखिए एक आठ नमर में इसके बारे में जनकारी दिया जाएगा यानि क्यों बताएगा कि यहां पर हमारे आई ट्रील और इसके बारे में आपको देखिए और हमारे प्राश मेंद्रिया पर देख और यहाँ पर देख पाईएगा लास्ट और दस नमबर प्रश्ण देख पाईएगा आपको यहाँ पर दिया गया है मेरा rank card में rank देख पाईएगा इतना है एकजान में कितना नंबर आया है बहुत लोगों ने ये कहा कि हमारा rank आ गया है लेकिन हमें कितना नंबर मिला है हमें जनकारी नहीं है इसके बारे में भी हमें प्लिच बता दीजिए इसके बारे में आप लोगों का वीडियो बहुने वाला है इसको fill up करके यहाँ पर देखिएगा So rank पर किलिक करके इसको download कर सकते हैं इसका link आपको हमारे वीडियो के discussion box में मिलेगा जैसे ही आप अपना rank download कर लिजिएगा इसके निचे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा आपका rank यहाँ पर देख पाज़ेगा 03 और UR 1830 लिखा हुआ 100 हो रहा है सबसे पहले बताते हैं कि 03 क्या है 03 जो आपका district यानि कि आपका ITA district का serial number है 03 यानि कि यह बक्सर का है तो यहाँ पर 03 लिखा हुआ 100 हो रहा है आप यहाँ पर देख पाज़ेगा बक्सर 03 ठीक है और यहाँ पर जो लिखा गया है 1830 इसका मतलब क्या है और यहाँ पर देखिएगा BC में आपको यहाँ पर बताया गया है निचे एक सारी दिखाते हैं 03 BC पांसो अंठान में ठीक है तो आपका BC में पांसो अंठान में rank है और यहाँ आप जेनल में जाएंगे तो आपका 1830 rank है यह दो जगा rank क्यों दिया गया है क्योंकि जो आप जो qualify किये हैं अपने category में भी qualify किये हैं और जो आप qualify किये हैं यूर category में भी qualify किये हैं सबसे पहले rank के बारे में आपको लोग को बता देते हैं rank जो तयार किया जाता है यह आपके district में आपके district में जो भी college है उसके अनुसार उसमें कितना seat available है उसके अनुसार हर एक district में अलग-अलग rank तयार किया जाता है ठीक है यदि आपका जीतना rank कम रहेगा मान लिए कि किसी का rank 1 है या 3 है इन लोग का जो है बेश्ट है ठीक है यदि आपका rank जो है 100 है तो इसे से जो है 100 जो है आपका अच्छा नहीं है rank 1 ही अच्छा माना जाएगा ठीक है आप समझ गये होंगे चलिए बात करते है next question के बारे में तहीं दूसरे question के बारे में जो की है बिहार ita cat 2021 का result आगया है अब आगये क्या करना है तो आपको आगये कुछ नहीं करना है आपको अपना सभी document को संभाल का रखे लेना है एक जगा एकतरीत कर लेना है वो कौन कौन से document है आपको इसी वीडियो में बताया जाएगा आपको बता दें कि इसके बाद आप लोग को counselling के लिए एक link active होगा उसके अनुसार आपको counselling करना होगा इसके लिए counselling का आप यहाँ पर देख पाएगा तिसरे में आपको लिखे हुए हैं यह counselling की सब्रका किया जाएगा और कब होगा तो counseling का पता देख कि counseling का अभी कोई date को जो है निजारित नहीं किया गया है और counseling online होगा या offline होगा इसके बारे में आपको बताते हैं कि counseling जो लिया जाएगा आपका online लिया जाएगा offline counseling आप लोग का नहीं होगा पहले offline counseling होता था पहले आप लोग का online counseling ले लिया जाएगा यह counseling में आप लोग कौन-कौन से treat करना चाहते हैं इसके अनुसार आप लोग को आपका counseling किया जाएगा इसके बाद आपका जो है जैसे ही list एक तैयर किया जाएगा उसके अनुसार आपको off-line जाका document को verification कराना होगा आपको बता दे कि जितने भी student अभी ITA का exam दिये है ITA का 2021 का exam दिये है उन से भी student को सरकारी college मिलेगा यानि कि government college ही मिलेगा क्योंकि private college जो है exam नहीं conduct कराता है वो deck आप लोग का admission ही ले ले लेता है तो आप लोग परिशान ना हो कि सर हमारा 3000 से उपर rank आया है हमें सरकारी college मिलेगा या नहीं मिलेगा आप लोग को बिल्कुल सरकारी college ही मिलेगा private के लिए यहापर कोई बात ही नहीं है ठीक है आप यह भी समझ गया होंगे इसके बाद बात करते हैं कि देखिए यहापर भी है कि कितने rank वाले को कौन कौन सा trade मिलेगा इसके बारे में जनकारी आपको बताते हैं सबसे पहले बताते कि जो आप लोग पूछ रहे हैं सही है rank के हिसाब से आप लोग का जो है trade मिलता है लेकिन यह जो है trade निरधारित किया जाता है कि आपके district में आप जो trade लेना चाहते हैं उस trade में कितना जो है seat available है और उस seat जो अब लेबल है और आपके district से कितने लोग qualify किये हैं और आपने category भी देखिए गा जैसे कि यहाप लेबल है तीस seat अब लेबल ही है ठीक है मान के जाते है तीस seat अब लेबल है आप नलंदा district के हैं तीस seat अब लेबल है इवार में ठीक है लेकिन इवार में qualify कर लिए है 100 candidate वो का तो admission ले लिया नहीं जाएगा क्योंकि यहाप लेबल ही तीस seat रखा गया है ठीक है तो इसके लिए आपका जो है rank देखा जाएगा आपके rank अनुसार वो जो है B.C.E.C. board के द्वारा आप लोगो select किया जाएगा फर्स्ट राउन और सेकेंड राउन के select होगा उसके बाद मपो counseling के लिए आप जा सकते हैं कांसिलिंग में आप लोगो कौन कौन से document लगेंगे इसके बारे में आपको जनकारी देते हैं तो सबसे पहले बता दे कि counseling में आप लोगो का कोई document नहीं लगेगा क्योंकि counseling आप लोगो online लिया जाएगा इसमें आप लोगो रोल नंबर, retention नंबर, data birth किया हो सकता होगी और mobile नंबर की जो mobile नंबर आप लिंक कराएं होगे या जो mobile नंबर आप form भरते वक्त दिये होगे उस mobile नंबर की अतिया हो सकता होगी ताकि उस पर OTP जाएगा OTP को verification करने के बाद आप लोगो का counseling किया जाएगा उसके बारे में जैसे counseling आएगा counseling होना सुरू होगा आपको सबसे पहले वीडियो हमारे चैनल के मादम से मिल जाएगा इसका बात करते हैं कि आपको यहाँ पर देखिएगा साथ नंबर में लिखा गया है You are not qualified दिखा रहा है इसका क्या मतलब है इसके बारे में आपको जनकारी देते हैं यहाँ आपका भी You are not qualified दिखा रहा है सबसे पहले आपको फिर से अपने page को login कर लेना है और यहाँ पर दिखिएगा आपका जो roll number होगा वो roll number और यहाँ से अपना date of birth को सही सही ठीक है जो भी आपका date of birth होगा वो date of birth को सही से फिलब कीजिएगा और 100 rank पर click किजिए click करने बद आपका rank card खुल का सामने आ जाएगा यह फिर भी आपका rank card नहीं कुल का सामने आता है तो आप एक बार ध्यान दिजिएगा 48 घंटे ठीक है आपको 48 घंटे तक वेट कर लेना है उसके बद आपका rank card अपडेट कर दिया जाएगा यह आपको बता देखी आपका रोल नंबर में या जो है date of birth में थोड़ा सा mistake होगा तो आपका rank card जारी नहीं किया जाएगा जैसे कि देख लिजए सही rank card है और आपका category में भी rank काया है तहां आपका admission केसे लिया जाएगा आपको बता देखी कि आपको admission लेने के विस्ट से पहले आपको online counseling कराना होगा आप चाहे तो आपका custom year में रायंग आया है तो आप आप ई-वर में भी admission करा सकते हैं या आप तक category में rank आया तक category में भी admission करा सकते हैं आप पहले देख लिजेगा आपका district में कितना seat available है उसके अनुसार आप जो है जाएगा counseling में ठीक है पहले आप लोग online counseling choice feeling कर लिजेगा उसके बाद आप लोग का एक list जारी होगा जिसमें कि आपको यूर में भी roll number देखने को मिलेगा और आपके category भी जो होगा उसमें भी आपको अपना roll number देखने को मिलेगा और side में आप लोग को कब या आपका document verification कराना है उसके बारे में भी बताया जाएगा तो आप लोग का जब भी यूर में rank होगा या category में राएंग होगा उस date को जाकर अपना document को भी बेक्शन करा सकते हैं अब बात करते हैं कि हमारे government ITA में कितना sheet available इसके बारे में आपको दिखाते हैं कि आपका जो है 2021 में जो new exam हुआ है और उसका जो है government ITA में कितना sheet available उसके बारे में आपको बताते हैं ITA 2021 का यहाँ पर prospector आपको दिखा रहे हैं जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे और यहाँ पर session भी देख पाईएगा session 2021-2022 यानिक एक साल का trade और यहाँ पर देख पाईएगा session 2021-2023 यानिक दो साल का trade ठीक है इसमें आपको यहाँ पर सबसे पहले आपका college हो होगा, कौन सा college है और district ठीक है, जिस भी district में आपका college होगा ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पर देख पाईएगा trade इसका link आपको हम वीडियो के discussion box में दे देंगे, आप वहाँ जाकर इस वीडियो को download भी कर सकते हैं, ठीक है यहाँ पर देखिएगा trade, यानि के माली जब पतना में ITI दिगा घट पतना, ठीक, एक बताते इसके नुसर आप अपने district में और आपका trade लेना चाहते हैं, उसमें आप लोग अपना check कर सकते हैं, और यहाँ पर देख पाईएगा NCBT, 2S का trade है, ठीक है तो 114 seat available है, किसमें ITI दिगा घट पतना में, ठीक है electrician में, इसके नुसर आप लोग counseling कराईएगा, इसका link आपको video के discussion में देंगे, वहाँ से download कर सकते हैं इसमें सभी district का seat available बताया गया है, एक बात और बताया दे कि आपको जो है, NCBT ही rate मिलेगा, ठीक है, परिसान ना हो येगा, क्योंकि ACBT को ही, 2019 से ही हटा दिया गया, 2019 के बाद से ACBT को हटा कर, NCBT में convert किया जा चुका है, आप इसको download भी कर सकते हैं कर रहें कि सर हमारा rank card जारी कर दिया गया और rank हमारा आ चुका है, लेकिन हमें exam में कितना number मिला है, इसके बारे हम जनकारी नहीं है, इसके बारे बता दिजिए कि हमारा number कितना आया है, वो कैसे हम चेक करेंगे, तो आपको बता देखिए जो ITA का exam होता है, interest exam होता है, उसमें आप लोग को rank card ही जारी किया जाता है, क्योंकि district crisis का seat जो है, बाटा गया है, और district quiet में कितना seat available है, उसके अनुसार यहाँ पर बाटा गया है, सभी category को इसलिए यहाँ पर rank को जारी किया जाता है, न कि यहाँ पर आपका number 100 किया जाएगा, rank का अनुसार आप लोग का और भी सवाल हो, जो कि आप हमसे पूछना चाहते हो, कमेंट कीजेगा, उसके बारे में भी आपको बता देंगे, धन्यबाद